So hello students, welcome back. I hope you all are good and fine. आज हम बात करने वाले हैं लाइफ प्रोसेस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। मेरे पास काफ़ी कमेंट आए थे कि जी भैया लाइफ प्रोसेस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए, तो आ चुकी है वीडियो और मैं लगातार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज डाल रहा हूँ class 10th के, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। class 10th के और भी चैप्टर्स मैंने अपलोड किए हैं फिजिक्स केमिस्ट्री के। तो आज हम बात करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में लाइफ प्रोसेस। तो मैंने कुछ चुनिंदा क्वेश्चन ऐसे लिए हैं जो कि प्रीवियस ईयर पेपर में काफ़ी बार आ चुके हैं और काफ़ी टीचर्स और मेरा खुद का एक्सपीरियंस पूरा मिक्सचर इस वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको बताऊं, सबसे पहले आता है थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन और डायग्रामेटिकली बेस्ड क्वेश्चन। तो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, कुछ मैं आपको एनसीईआरटी बुक में से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टिक करवा दूंगा। पहला क्वेश्चन है what are the role of the digestive enzyme hydrochloric acid और विली। ये डाइजेस्टिव एंजाइम का क्वेश्चन विली और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तो आपको रट के चले जाना है एग्जाम में, क्योंकि इसके चांसेस होते हैं 99% कम से कम एग्जाम में आने के। तो ये वाला क्वेश्चन आप करके जरूर जाएंगे, डाइजेस्टिव एंजाइम वाला, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और विली का, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जनरली, अ, रोल ये है कि ये, अ, खाने को पचाने में हेल्प करता है। It is used in the digestion process, और ये जो, अ, आपका फूड है उसका थोड़ा पीएच बढ़ा देता है, ठीक है, और जिसकी वजह से वो ईजिली डाइजेस्ट हो जाए। विली का काम क्या है, एक तरीके एब्जॉर्ब करता है ये मटेरियल को, ठीक है, लाइक, अ, अ, जो भी प्रोटीन वगैरह जो भी, अ, बॉडी में जो भी एनर्जी बनती है ये वो एनर्जी को स्टोर करके रखता है विली, मतलब विली एनर्जी को, अ, ले लेता है स्मॉल इंटेस्टाइन से। आगे की बात करते हैं, कुछ क्वेश्चन है, what would the consequences of deficiency of haemoglobin in our body. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में भी है कि क्या कॉन्सिक्वेंस होंगे अगर हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाए किसी की बॉडी में, ठीक है, तो, आ, वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी बॉडी के अंदर, ऐसा, आ, आप लिख सकते हैं, इस तरीके से आप बना सकते हैं क्वेश्चन को। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये वाला। Next, difference between arteries and veins, arteries और वेन्स के बीच का डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे करेंगे, यहाँ आर्टरीज या वेन्स, आप डिफरेंस लिख देना। नेक्स्ट है, why do wall of trachea not collapse when there is less air in it. ठीक है, तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, why do walls of trachea not collapse when there less air in it. Next, what is saliva. Next question बहुत इंपॉर्टेंट है, state the role in food digestion. Saliva क्या होता है, सलाइवा का रोल क्या होता है फूड डाइजेशन में। What are xylem and phloem, difference between aerobic and anaerobic, define the flow of the oxygenated and deoxygenated blood. तो ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की एक इंपॉर्टेंट वीडियो, उसका डिस्क्रिप्शन मैंने, सॉरी, उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, जाकर आप देख सकते हैं। तो ये तो थे कुछ मेरी तरफ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थ्योरी बेस्ड जो मैं आपके लिए लाया हूँ, और आप धीरे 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 इन क्वेश्चन को देखेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है आपके लिए। अब थोड़ा सा एनसीईआरटी की तरफ मूव करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा डायग्रामेटिकली वाले वहाँ पे क्वेश्चन बता देता हूँ कि डायग्रामेटिकली कौन से बेटर क्वेश्चन आएंगे आपके लिए, ठीक है।
चलिए, तो न्यूट्रिशन चैप्टर हमारा आ चुका है और इसमें सबसे पहला हम अब पीछे से चलते हैं जो बेस्ट डायग्राम आपके लिए होगा। देखो ये एक नेफ्रॉन का डायग्राम है और ये निन्यानवे परसेंट इसकी गारंटी रहती है, एक परसेंट ही नहीं आता, बाकी निन्यानवे परसेंट जरूर आता है। तो ये डायग्राम आपको करके जाना है, मोस्ट इंपोर्टेंट डायग्रामेटिकली में आता है। इसके साथ आपको कम से कम, आ, तीन चार नाम आपको याद जरूर करने पड़ेंगे नेफ्रॉन के। और नेक्स्ट ये वाला डायग्राम भी आप पढ़ के चाहिए, जनरली इनमें चॉइस आती है दोनों में, तो ये वाला डायग्राम भी आप एक बार जरूर देख के चले जाना। मैं आपको थोड़ा सा बैक क्वेश्चन थोड़ा सा बताता हूँ। एल्वोली का ये नाइन्थ क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, अगर आप ये करेंगे, और डबल सर्कुलेशन सिस्टम और ninth question, they are most important question. अभी मैंने जो आपको थ्योरी बेस में बताया था flow of the oxygenated and deoxygenated blood, दोनों वही, और ये क्वेश्चन सेम है, डबल सर्कुलेशन ये भी है वो भी है। नेक्स्ट यहाँ पर आता how are fat are digest in our body, good question. What are the role of the saliva, अभी मैंने आपको बता दिया था। तो ये कुछ क्वेश्चन ऐसे जो आप कर लेंगे तो मजे आ जाएंगे, एकदम तैयारी बढ़िया हो जाएगी और ये क्वेश्चन टपक जाता है एग्जाम में, ठीक है। आगे की मैं आपको बताऊं तो, अ, हम्म, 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 यहाँ पर एक कभी-कभी ये डायग्राम भी पूछ लेते हैं, रेयर चांस होते हैं डायग्राम के, पर ये डायग्राम आपको जरूर करके जाना है एक बार, ठीक है। यहाँ पर आपको सारे फंक्शन मिल जाएंगे। और डबल सर्कुलेशन सिस्टम का एक डायग्राम ये रहा, ये आप पढ़ के जाएंगे। जनरली होता क्या है, डायग्राम दे देते हैं यहाँ पे, ये डैश फिलअप करने के लिए होता है, तो वहाँ पे आपको ये फिल करने होता है। तो ये, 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 ये वाला डायग्राम एक बार जरूर पढ़ के चले जाएंगे, आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। यहाँ पे, आ, second question, fifth question is the most important. ये चीज़ अगर आप करेंगे तो it will benefit for you. और यहाँ पर ये आपका लंग्स वाला fourth question, how are the lungs design to in the human being to maximise the area of the exchange. Exchange वाला क्वेश्चन जरूर आता है, लंग्स वाला। और यहाँ पर मैं आपको एक बता दूं, एक मैंने डबल सर्कुलेशन सिस्टम में एक इस तरीके से बनवा रखा है आपका। यहाँ पर, अ, देखो, अ, यहाँ पर, अ, यहाँ पर लंग्स होता है, यहाँ ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, फिर यहाँ डीऑक्सीजनेटेड, फिर इस तरीके से घूमता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में चिपका दिया, जाकर देख लो। बाकी मुझे और कोई इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा, यहाँ ये लास्ट है, स्मॉल इंटेस्टाइन का एब्जॉर्ब रोल, फंक्शन ऑफ डाइजेस्टिव एंजाइम और role of the acid in stomach, ये तीन क्वेश्चन कर लेना। और ये काफ़ी है आपके लिए बोर्ड एग्जाम में, आ, बायो में कोई भी क्वेश्चन आपको आएगा तो आप इजीली कर पाओगे। और, आ, वीडियो अच्छी लगे तो एक बार लाइक थम्स अप जरूर करें, शेयर करें वीडियो को, और अब तक चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो क्योंकि ऐसी वीडियो लगातार आएंगे। चलिए गाइस, अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, good bye, take care.